नमस्कार दोस्तों, मैं गणेश स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel exam cracker night. और इस वीडियो के अंतर्गत अपन डिस्कस करने वाले टॉप 50 क्वेश्चन मुगल काल से संबंधित Indian History के अंतर्गत मध्यकालीन भारत में अपन डिस्कस करेंगे मुगल काल। ठीक है, इनसे संबंधित जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो सारे अपन इस वीडियो के अंतर्गत डिस्कस करने वाले हैं। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो प्रीवियस ईयर एग्जाम में पूछे गए हैं। चलो स्टार्ट करते हैं। प्रत्येक क्वेश्चन के लिए आपके पास में 10 सेकंड है, 10 सेकंड में आपका आंसर कमेंट करना। चलिए फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, तो क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ना है और आंसर कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है। ठीक है, तो अपन डिस्कस करने वाले इसमें मुगल काल, यानी कि 1526 ईस्वी से अठारह सौ सत्तावन तक जो काल था वो कौन था? मुगल काल था। जैसे इसमें जो भी शासक आए, बाबर हो गया, हुमायूं, अकबर, जहांगीर, जो भी हो सारे अपन डिस्कस करेंगे। ठीक है, सीक्वेंस से अपन डिस्कस करेंगे। तो फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, 1526 ईस्वी में बाबर ने किस वंश के शासक को परास्त कर मुगल साम्राज्य की नींव डाली? तो अपन बेसिक से स्टार्ट कर रहे हैं, तो पहले इजी इजी जो भी क्वेश्चन है वो पढ़ेंगे, फिर आगे जो टफ लेवल के क्वेश्चन है वो भी पढ़ेंगे, सारे अपन डिस्कस करने वाले। तो यहाँ पे सबसे पहले क्वेश्चन है, 1526 में बाबर ने किस वंश के शासक को परास्त कर मुगल साम्राज्य की नींव डाली? खिलजी वंश, सैयद वंश, तुगलक वंश या लोधी वंश? और उस शासक का आपको नाम बताना है, नाम अगर आता है तो नाम भी बता दीजिए। चलिए समय समाप्त। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, लोधी वंश। और किसको हराया था? तो ये हराया था इब्राहिम लोदी को। ठीक है, पानीपत के युद्ध में इब्राहिम लोदी को हरा दिया था बाबर ने और वहाँ पे स्थापना कर दी थी मुगल वंश की। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 2, पानीपत का प्रथम युद्ध कब हुआ? ठीक है, तो पानीपत का युद्ध जैसा कि बताया मैंने, लोदी के मध्य और बाबर के मध्य, तो ये कब लड़ा गया था इसके आपको डेट बतानी है। 15 अप्रैल 1526, 20 अप्रैल 1527, 21 अप्रैल 1526, 27 अप्रैल 1526। काफ़ी बार पूछा गया क्वेश्चन है, तो राइट आंसर बताइए, सही आंसर क्या होगा। ये क्वेश्चन बार बार रिपीट होते हैं, तो सही आंसर कमेंट करें, सही आंसर क्या होगा। क्वेश्चन नंबर 2 का राइट आंसर। चलिए टाइम सब, क्वेश्चन नंबर 2 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, 21 अप्रैल 1526 को पानीपत का युद्ध हुआ था। ठीक है, पानीपत कहाँ पे? हरियाणा में आता है। तो ये हुआ था बाबर और इब्राहिम लोदी के मध्य। ओके, चलिए क्वेश्चन नंबर 3, बाबर ने प्रसिद्ध तुलगमा नीति का प्रयोग सर्वप्रथम किस युद्ध में किया? तो तुलगमा पद्धति क्या होती है वो मैं अभी समझा दूंगा। इसके अलावा पानीपत का प्रथम युद्ध, घाघरा का युद्ध, चंदेरी का युद्ध, खानवा का युद्ध, कौन से युद्ध में अपनाई गई थी इनके द्वारा तुलगमा पद्धति?
चलिए टाइम सब क्वेश्चन नंबर तीन का राइट आंसर हो जाएगा आपका option D right answer, Khanwa युद्ध। अब यहाँ पे थोड़ा सा समझा देता हूँ तुलगमा। तो तुलगमा होती क्या है, जैसे मान लो जैसे एक तरफ तो है बाबर और एक तरफ है सांगा। तो तुलगमा पद्धति में होता क्या है, सैनिक को इस प्रकार से जमाने की प्रक्रिया होती है। ये जमा दिए सैनिक, ठीक है, इन्होंने भी जमा दिए। तो इसमें क्या होता है, जैसे मान लो पाँच हज़ार सैनिक इनके पास है, ठीक है, और एक्स्ट्रा दो हज़ार मान लो, तो दो हज़ार यहाँ पे जमा दिए। अब इनके पास बचे पाँच हज़ार, तो ढाई हज़ार तो इधर इधर कर देंगे, ठीक है, और ढाई हज़ार इधर कर देंगे। तो इसमें होता क्या है, युद्ध करते हैं तो इनकी तरफ आती है ये, ठीक है, इनकी तरफ आते हैं और ये इनको पीछे से घेर लेते हैं, ठीक है, तो चारों तरफ से घेर लिया इनको। इस प्रकार से जो ये पद्धति होती है इसको बोलते हैं तुलगमा पद्धति, ठीक है। तो आपने पढ़ा होगा ये, इसमें खानवा युद्ध में पढ़ा होगा, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर चार, किस युद्ध में जीतने के उपरांत बाबर ने खजाने का मुँह अमीर सगे संबंधियों आदि के लिए खोल दिया और उदारता के लिए कलंदर की उपाधि धारण की? तो ये कौन से युद्ध के लिए, कौन से युद्ध में की थी? पानीपत का प्रथम युद्ध 1526, घाघरा का युद्ध पंद्रह सौ उनतीस, चंदेरी का युद्ध पंद्रह सौ अट्ठाईस और खानवा का युद्ध पंद्रह सौ सत्ताईस। आप याद भी कर सकते हैं सत्ताईस, अट्ठाईस, उनतीस में कौन सा युद्ध, छब्बीस, सत्ताईस, अट्ठाईस, उनतीस, ये तीनों, ये चारों युद्ध लड़े गए थे बाबर के द्वारा और बाबर ने ये चारों युद्ध जीते थे। चलिए इसका राइट आंसर बताइए, सही आंसर क्या है? टाइम से इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, पानीपत का प्रथम युद्ध, ठीक है। तो वहाँ पे इन्होंने जो उपाधि धारण की थी कलंदर की उपाधि धारण की थी। क्वेश्चन नंबर पाँच, भारत में ग्रैंड ट्रंक रोड बनवाई गई थी। बिल्कुल इजी क्वेश्चन है, जल्दी से कमेंट करें। GT road, grand trunk road के निर्माता कौन है? बिल्कुल इजी क्वेश्चन है, सभी को आता है। इसका राइट आंसर हो जाएगा शेरशाह सूरी। क्वेश्चन नंबर छः, आईन अकबरी एक महान ऐतिहासिक कृति निम्नलिखित में से किसके द्वारा लिखी गई थी? आईन अकबरी के लेखक कौन है? अमीर खुसरो, फिरोज शाह, अबुल फजल, अबुल रशीद। आईन अकबरी ये जो है बायोग्राफी है किसकी? अकबर की है। ये किसके द्वारा लिखी गई थी? तो ये लिखी गई थी अबुल फजल के द्वारा, अबुल फजल के द्वारा लिखी गई थी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सात, पानीपत का दूसरा युद्ध जो कि पंद्रह सौ छप्पन में हुआ था, निम्नलिखित में से किनके मध्य हुआ था वो आपको बताना है। अकबर और हेमचंद्र विक्रमादित्य या इनको हेमू भी कहते हैं। इसके अलावा राजपूत और मुगलों के मध्य, बाबर और इब्राहिम लोदी के मध्य, सिकंदर और आदिल शाह के मध्य। तो पानीपत का प्रथम युद्ध जैसा कि अपन ने देखा था किसके मध्य हुआ था? बाबर और बाबर इसके इब्राहिम लोदी के मध्य। दूसरा युद्ध किसके मध्य हुआ था वो आपको बताना। सही आंसर क्या होगा, फास्ट कमेंट करें।
अगर आपने पिछले वीडियोज़ नहीं देखे ज़रूर देखें, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगी जिसमें पिछले वीडियो में अपन ने डिस्कस किया था सूफी आंदोलन। देखना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगी, उस पर क्लिक करके आप देख सकते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर सात का राइट आंसर हो जाएगा option A right answer, Akbar और हेमू के मध्य यानी कि हेमचंद्र और विक्रमादित्य इनकी उपाधि है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। क्वेश्चन नंबर आठ, प्रथम प्रशासन व्यवस्था में मनसबदारी प्रणाली को किसने प्रारंभ किया था? मनसबदारी, ठीक है, जो कि सबसे ज़्यादा किसकी है, सबसे कम आप जानते हैं मनसबदारी। तो मनसब होता क्या है उसमें दे देते हैं, जैसे पहले आप इसका आंसर करें, ठीक है। तो मनसबदारी होती क्या है? मनसबदारी इसमें होता है जैसे कोई भी राजा महाराजा उसका कोई सेना नायक है तो अगर वो अच्छा कार्य करता है तो उनको द्वारा मनसबदारी यानी उसमें घोड़े दे देते हैं, इसके अलावा उनको सैनिक दे देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर राइट आंसर देख लेते हैं सबसे पहले। तो मनसबदारी प्रणाली किसने शुरू की थी? ये की थी अकबर के द्वारा, ठीक है, अकबर के द्वारा की गई थी। और सबसे ज़्यादा किसकी थी? ये थी मान सिंह, ठीक है, मिर्जा राजा मान सिंह की सात हज़ार। क्वेश्चन नंबर नौ, अपने काल का महासंगीतज्ञ तानसेन किसके दरबार में थे? बिल्कुल एजुकेशन है, काफ़ी इंपॉर्टेंट भी है। तो तानसेन किसके दरबारी थे? शाहजहाँ, अकबर, जहांगीर, बाबर। बिल्कुल बेसिक से हाई लेवल के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है सारे डिस्कस करेंगे। फर्स्ट पार्ट है अभी मुगल काल का, तो इसका सेकंड पार्ट भी डिस्कस करेंगे। तो पचास क्वेश्चन इसमें हो जाएंगे, पचास उसमें डिस्कस करेंगे। चलिए चलिए टाइम सब टाइम सब। क्वेश्चन नंबर नौ का राइट आंसर हो जाएगा option B Akbar. Question number दस, सती प्रथा का अंत या समाप्त करने वाला मुगल सम्राट कौन था? सती प्रथा को समाप्त करने वाला शाहजहाँ, अकबर, जहांगीर या Babur? Time सब। क्वेश्चन नंबर दस का right answer option B Akbar. Question number ग्यारह, मुगल चित्रकारी किसके शासनकाल में चरमोत्कर्ष पर थी? शाहजहाँ, अकबर, जहांगीर, बाबर। मैंने बताया था जब चित्रकारी आपको बताई थी आर्ट एंड कल्चर के अंदर, तब बताया था कि जब भी अगर बात कर ले मुगल चित्रकारी की तो किसका नाम आएगा, किसका नाम आएगा, जल्दी से कमेंट करें सही आंसर। तो चित्रकारी की अगर बात आ जाए मुगल काल से संबंधित तो उसका राइट आंसर हो जाएगा Jahangir, option C right answer. Question number बारह, किस मुगल शासक ने भारत में वनस्पतियों और प्राणी जगत, ऋतुओं और फलों का विशद विवरण अपनी दैनंदिनी यानी कि डायरी में दिया? तो ये किसने दिया था? शाहजहाँ, अकबर, जहांगीर, बाबर। चलिए समय समाप्त। क्वेश्चन नंबर बारह का right answer option D Babur, ठीक है, बाबर ने किया है इनका विवरण डायरी में, अपने डायरी में दैनंदिनी। क्वेश्चन नंबर तेरह, हुमायूं नामा किसने लिखा था? इसको जरूर ध्यान में रखिए क्योंकि इससे संबंधित एक और क्वेश्चन आएगा तो जरूर ध्यान में रखिए। हुमायूं नामा किसने लिखा था? गुलबदन बेगम, मुमताज महल, जहां आरा बेगम, रोशन आरा बेगम।
समय समाप्त। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए गुलबदन बेगम। गुलबदन गुलबदन बेगम के द्वारा हुमायूं नामा लिखा गया था, बायोग्राफी है हुमायूं की। क्वेश्चन नंबर चौदह, अकबर के शासनकाल में महाभारत का फारसी भाषा में अनुवाद किया गया था, वह किस नाम से जाना जाता है? ठीक है, तो महाभारत अब किस नाम से जानी जाती है फारसी भाषा में अनुवाद होने के बाद में? इकबाल नामा, रजमनामा, अकबरनामा, सकीनत उल औलिया, किस नाम से जानी जाती है? समय समाप्त। क्वेश्चन नंबर चौदह का राइट आंसर ऑप्शन बी रजमनामा। ठीक है, रजमनामा के नाम से जानी जाती है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, निम्नलिखित में से कौन अंतिम मुगल सम्राट था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अगर आपने पढ़ा है सीक्वेंस से तो आपको अच्छी तरीके से पता होगा लास्ट अंतिम शासक कौन था, मुगल सम्राट कौन था। आलमगीर द्वितीय, शाह आलम द्वितीय, बहादुर शाह आलम, बहादुर शाह द्वितीय और अकबर द्वितीय। तो इसमें से आपको अंतिम मुगल सम्राट बताना है। चलिए टाइम से इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी बहादुर शाह द्वितीय, ये अंतिम मुगल सम्राट थे। क्वेश्चन नंबर सोलह, अकबर के शासनकाल में भू राजस्व सुधारों के लिए कौन उत्तरदायी था? ठीक है, तो ये जो भू राजस्व सुधार के लिए किसे नियुक्त किया गया था, कौन उत्तरदायी था अकबर के शासनकाल में? बीरबल, टोडरमल, जयसिंह या बिहारीमल? सही आंसर क्या होगा क्वेश्चन नंबर सोलह का राइट आंसर, भू राजस्व सुधारों के लिए कौन उत्तरदायी था? ठीक है, तो ये कौन था? ये था मित्रों Todarmal, option B right answer. ठीक है, जो कि क्या था मित्रों, अकबर के नवरत्नों में से भी है ये टोडरमल। अगर आपने नवरत्न वाली ट्रिक नहीं देखी अकबर के नवरत्न, तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी, उस पर क्लिक करके जरूर देखिए एक बार, कभी भी आप ज़िंदगी भर नहीं भूलोगे अकबर के नवरत्न कौन कौन से थे। ठीक है, एक बार ज़रूर चेक करें। चलिए क्वेश्चन नंबर सत्रह, अकबर द्वारा बनवाए गए उपासना भवन या पूजा गृह का क्या नाम था? दीवाने खास, दीवाने आम, इबादत खाना और बुलंद दरवाज़ा। अकबर द्वारा बनाए गए उपासना या पूजा गृह का नाम क्या था? समय समाप्त। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी राइट आंसर, इबादत खाना, इबादत खाना। क्वेश्चन नंबर अठारह, किस युद्ध में बाबर ने जिहाद या धर्म युद्ध का नारा दिया? इसके अलावा तमगा नामक कर को समाप्त किया और युद्ध जीतने के उपरांत गाजी यानी कि धर्म यो, धर्म योद्धा की उपाधि धारण की। तो कौन से युद्ध के दौरान की थी? बिल्कुल इजी क्वेश्चन है, काफ़ी इंपॉर्टेंट भी है। पानीपत का प्रथम युद्ध, खानवा का युद्ध, घाघरा का युद्ध, इनमें से कोई नहीं।
ये ये जो क्वेश्चन है बार बार रिपीट होता है, काफ़ी बार पूछा गया क्वेश्चन नहीं है। गाजी की उपाधि कौन से युद्ध में धारण की गई थी? धर्म युद्ध का जिहाद का नारा कौन से युद्ध में दिया बाबर ने? तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जरूर ध्यान में रखिए, ठीक है, बार बार रिपीट होता ही। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा खानवा का युद्ध। कौन सा युद्ध? खानवा का युद्ध पंद्रह सौ सत्ताईस में हुआ था ये। क्वेश्चन नंबर उन्नीस, मुबैयान, ठीक है, मुबैयान नामक पद्य शैली के जन्मदाता बाबर ने अपनी आत्मकथा तुजुक ए बाबरी किस भाषा में लिखी? तो यह किस भाषा में लिखी गई थी? फारसी, उर्दू, तुर्की या अरबी? आत्मकथा कौन सी है? तुजुक ए बाबरी। सही आंसर इसका राइट आंसर हो जाएगा तुर्की भाषा में। कौन सी भाषा में थी? तुर्की भाषा, ऑप्शन सी राइट आंसर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर बीस, बाबर को भारत पर आक्रमण करने के लिए आमंत्रित करने वालों में से कौन शामिल नहीं था? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो तीन तो इसमें से है जो कि आक्रमण करने के लिए उन्होंने आमंत्रित किया था कि आप आक्रमण कीजिए भारत पे आके, तो एक था जो कि नहीं था इसमें से कारण, तो तीन कारण थे इसमें, सही से छांट के बता दीजिए सही क्या है। चलिए समय समाप्त, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, चंदेरी का शासक मेदिनी राय इसमें शामिल नहीं था। दोनों कारण थे और इसी कारण से भारत में आए थे। आए तो लौटने के लिए थी भारत को, लेकिन बाद में उन्होंने उनका मन चेंज हो गया और यहाँ पे रहने लगे और अपने साम्राज्य का वो विस्तार करने लग गए यहाँ पे आके। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, अच्छा क्वेश्चन है और आपको इसमें क्या करना है, सुमेलित करना है। अब आपको एक तरफ तो दे रखे बाबर द्वारा लड़े गए युद्ध, ठीक है, और एक तरफ दे रखे उनके शासक, किनके खिलाफ कौन सा युद्ध लड़ा गया था, ठीक है। तो आपको मिलान करना है बाबर वर्सेस ये जो शासक है उनका और कौन कौन से युद्ध में लड़े गए थे। पानीपत का प्रथम युद्ध पंद्रह सौ छब्बीस में किसके विरुद्ध लड़ा गया था? तो आपके पास में है पंद्रह सेकंड, सही आंसर कमेंट करिए, सही आंसर क्या होगा। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, बाबर द्वारा लड़े गए युद्ध है, इनको जरूर ध्यान में रखिए कौन सा युद्ध किसके साथ लड़ा गया था, इसके अलावा कौन से सन में लड़ा गया था, कौन सी ईस्वी में लड़ा गया था। चलिए पंद्रह सेकंड हो चुके हैं, इसका राइट आंसर इस प्रकार से, ठीक है। पानीपत का प्रथम युद्ध पंद्रह सौ छब्बीस में इब्राहिम लोदी के खिलाफ, इसके अलावा खानवा का खानवा का युद्ध पंद्रह सौ सत्ताईस में लड़ा गया था राणा सांगा के विरुद्ध। चंदेरी का युद्ध मेदिनी राय, ठीक है, मालवा के, और ये लड़ा गया था मेदिनी राय के साथ में, और घाघरा का युद्ध महमूद लोदी के साथ। इस प्रकार से युद्ध लड़े गए थे और ये जो युद्ध है चारों के चारों बाबर ने ही जीते थे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर बाईस, किसने मुगल साम्राज्य की राजधानी को आगरा से दिल्ली स्थानांतरित कर दिया? ठीक है, तो आगरा से दिल्ली स्थानांतरित की गई राजधानी तो कौन से मुगल सम्राट के द्वारा की गई थी? जहांगीर, औरंगजेब, हुमायूं, शाहजहां।
टाइम सब। क्वेश्चन नंबर बाईस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, शाहजहाँ के द्वारा। किसके द्वारा? शाहजहाँ के द्वारा मुगल साम्राज्य की राजधानी आगरा, आगरा से कहाँ ट्रांसफर कर दी गई? दिल्ली। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तेईस, अकबर के युवा अवस्था में उनका संरक्षक था। तो अकबर के युवा अवस्था में उनका संरक्षक कौन था? हेमू, फैजी, अबुल फजल, बैरम खां। टाइम सब इसका राइट आंसर हो जाएगा option D, Bairam Khan, Bairam Khan. Question number चौबीस, निम्नलिखित में से किस स्थान पर नादिर शाह ने चढ़ाई नहीं की थी? ठीक है, चढ़ाई नहीं की थी मतलब वो आक्रमण नहीं, उन्होंने आक्रमण नहीं किया वहाँ पे। और तो ये कौन सा स्थान है? लाहौर, करनाल, दिल्ली, कन्नौज। ठीक है, तो टाइम सब हो गया। कहाँ कहाँ पे चढ़ाई की गई थी? लाहौर, करनाल, दिल्ली। कहाँ पे नहीं की गई थी? ये कहाँ नहीं की गई थी? कन्नौज, कन्नौज। ठीक है, ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा। Okay, next question, question number पच्चीस, निम्न कृति लेखक में से कौन सुमेलित नहीं है? एक तरफ आपको दे रखे हैं, ये आपको दे रखे ग्रंथ और एक तरफ दे रखे हैं उनके लेखक, तो इसमें से कौन सा गलत है वो छांटना है। हुमायूं नामा किसने लिखा था? हुमायूं ने। तुजुके बाबरी बाबर ने, तुजुके जहांगीर जहांगीर ने, शाहजहांनामा मोहम्मद सोले। तो इसमें से गलत कौन सा है जो कि गलत है? एक तरफ कृति दे रखी है रचना और एक तरफ उनके लेखक गलत है। इसमें से मैंने बताया था आपको याद करना है उसको। चलिए टाइम सब इसका राइट आंसर हो जाएगा option A right answer, Humayun Nama, Humayun Nama option A right answer. ठीक है, ये गलत है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, क्वेश्चन नंबर छब्बीस, राजा बीरबल की उपाधि किसे दी गई थी? अपन बोलते हैं कि बीरबल बीरबल, लेकिन इनका मूल नाम क्या था? ठीक है, ये तो बीरबल की उपाधि दी गई थी, ठीक है, अकबर के द्वारा, लेकिन ये किसको दी गई थी उनका नाम बताना। वनमाली दास, राजा भगवान दास, राजा टोडरमल, महेश दास। काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो राजा बीरबल की उपाधि किसे दी गई थी? बीरबल का सही में, मूल नाम क्या है? बीरबल का उपाधि उनको मिली है बीरबल की, राजा बीरबल की, और उनका मूल नाम था मित्रों महेश दास। क्या था? Mahesh Das, option D right answer. चलिए क्वेश्चन नंबर सत्ताईस, किस मुगल शासक को दो बार राज्याभिषेक हुआ? तो किस मुगल शासक का दो बार राज्याभिषेक हुआ था? अकबर, जहांगीर, शाहजहां, औरंगजेब। दो बार इनका राज्याभिषेक हुआ था। किसका हुआ था दो बार राज्याभिषेक?
तो ये किसका हुआ था मित्रों? तो ये हुआ था औरंगजेब का। किसका हुआ था? Aurangzeb, option D right answer. Question number अट्ठाईस, शेर शाह सूरी का मकबरा कहाँ स्थित है? दिल्ली, आगरा, सासाराम, लाहौर। ये काफ़ी बार पूछा जाता है, ये शेर शाह सूरी का मकबरा काफ़ी बार रिपीट होता है ये क्वेश्चन। कहाँ पे है ये? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी सासाराम। कहाँ पे? सासाराम में। क्वेश्चन नंबर उनतीस, अकबर का राज्याभिषेक कहाँ हुआ था? आगरा, जामा मस्जिद, फतेहपुर सीकरी, कालानौर। अकबर का राज्याभिषेक कहाँ हुआ था? चलिए टाइम सब, ये हुआ था मित्रों कालानौर में, ठीक है, कालानौर में। ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तीस, किस मुगल शासक को आलमगीर कहा जाता था? अकबर, शाहजहां, जहांगीर, औरंगजेब। आलमगीर कौन से शासक को कहा जाता था? कौन से मुगल शासक को आलमगीर कहा जाता था? समय समाप्त। क्वेश्चन नंबर तीस का right answer option D right answer, Aurangzeb को आलमगीर कहा जाता था। क्वेश्चन नंबर इकतीस, सम्राट अकबर द्वारा किसको जरी कलम की उपाधि से अलंकृत किया गया था? महमूद हुसैन, मोहम्मद हुसैन, मोहम्मद खां, अब्दुल समद, मीर सैयद अली। तो किस आ, ये जरी कलम की उपाधि दी गई थी किसके द्वारा? अकबर के द्वारा। और किसको दी गई थी उनका आपको नाम बताना। चार ऑप्शन आपके पास में, सही आंसर क्या होगा फटाफट से कमेंट करें। दस सेकंड आपके पास। समय समाप्त। क्वेश्चन नंबर इकतीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए मोहम्मद हुसैन। मोहम्मद हुसैन को दी गई थी जरी कलम की उपाधि अकबर के द्वारा। क्वेश्चन नंबर बत्तीस, किसके समय में मलिक मोहम्मद जायसी की पद्मावत की रचना की? ठीक है, तो यहाँ पे यहाँ पे किसके समय में मलिक मोहम्मद मोहम्मद जायसी ने पद्मावत की रचना की? तो किस ये कब की गई थी? पंद्रह सौ चालीस में की गई थी। तो किसके समय की गई थी? हुमायूं, अकबर और शेरशाह सूरी और औरंगजेब। तो पंद्रह सौ चालीस से आप अच्छी तरीके से याद कर सकते हो उस समय कौन थे। ठीक है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी शेरशाह सूरी। ठीक है, कौन? शेरशाह सूरी इंपॉर्टेंट है, ऑप्शन सी राइट आंसर, जो कि सूरी वंश के संस्थापक थे शेरशाह सूरी। जीटी रोड के बारे में भी अपन ने देखा था, इनको इनके द्वारा निर्मित कराई गई थी भारत में प्रथम बार। चलिए क्वेश्चन नंबर तैंतीस, किसने चौसा का युद्ध उनचा पंद्रह सौ उनचालीस में हुमायूं को पराजित किया था? ठीक है, तो किसने किया था हुमायूं को पराजित चौसा के युद्ध में पंद्रह सौ उनचालीस में? तो राइट आंसर क्या होगा? शिवाजी ने, महाराणा प्रताप ने, शेरशाह सूरी ने, इनमें से कोई नहीं।
चौसा का युद्ध किस किस के मध्य लड़ा गया था? तो आप ये भी देख सकते हैं यहाँ पे। तो इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा, टाइम से इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, चौसा का युद्ध पंद्रह के अंतर्गत लड़ा गया था हुमायूं और शेरशाह सूरी के मध्य, जिसमें कौन जीता था? शेरशाह सूरी। चलिए क्वेश्चन नंबर आपके सामने है चौंतीस, हुमायूं का मकबरा कहाँ है? दिल्ली, आगरा, काबुल, फतेहपुर सीकरी। चलिए टाइम सब इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका option A right answer. Humayun का मकबरा कहाँ पे है? दिल्ली में। अगर एक यहाँ पे एक, एक ये क्वेश्चन आता है कि कौन सा मुगल मुगल शासक है जिन्होंने दो बार शासन किया, तो इसका रा, राइट आंसर आपका हो जाएगा हुमायूं। हुमायूं पहले शासक थे, फिर बाद में शेरशाह सूरी के द्वारा उनको भगा दिया गया वहाँ से, फिर बाद में शेरशाह सूरी की मृत्यु के बाद में वापस या गए यहाँ पे राज करने के लिए। तो हुमायूं ने दो बार शासन किया था, ठीक है। अगर क्वेश्चन आ जाए दो बार शासन के लिए तो आपको बताना है हुमायूं, और ये आ जाए कि दो बार राज्याभिषेक किसका हुआ तो औरंगजेब करना है। क्वेश्चन नंबर पैंतीस, भारत में बीबी का मकबरा कहाँ स्थित है? ये अपने पहले भी देखा था, हैदराबाद, फतेहपुर सीकरी, बीजापुर, औरंगाबाद। बीबी का मकबरा ये भी काफ़ी बार रिपीट होता है क्वेश्चन भी। समय समाप्त, इसका राइट आंसर हो जाएगा option D Aurangabad. Aurangabad. Question number thirty six, Fatehpur Sikri में स्थित लाल पत्थर से निर्मित शेख सलीम चिश्ती के मकबरे को किसने संगमरमर का बनाया था? तो किसके द्वारा बनवाया गया था इसको संगमरमर का? अकबर, जहांगीर, शाहजहां, दारा शिकोह। सही आंसर क्या आएगा इसका क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स का? टाइम सब क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स का राइट आंसर हो जाएगा option B right answer Jahangir. Question number सैंतीस, शेरशाह सूरी की महानता का द्योतक है। तो शेरशाह सूरी महान थे, ठीक है, लेकिन इसमें से मुख्य आपको बताना उसकी क्या विशेषता थी, शेरशाह सूरी ने इसका क्या कार्य कराया था। ऑप्शन ए में आपको दे रहेगा हुमायूं के विरुद्ध उसका विजय अभियान, श्रेष्ठ सैन्य नेतृत्व और प्रशासनिक सुधार, धार्मिक सहिष्णुता। तो इसमें से सही क्या है शेरशाह सूरी के संदर्भ में? शेरशाह सूरी राइट आंसर क्या होगा? इंपॉर्टेंट मुख्य कार्य, बिल्कुल इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी राइट आंसर, प्रशासनिक सुधार, ठीक है, इनकी मुख्य विशेषता प्रशासनिक सुधार, option C right answer.
क्वेश्चन नंबर अड़तीस, किस मुगल शासक को पहले आगरा में दफनाया गया, बाद में उसकी एक अफगान विधवा शव को काबुल ले गई और फिर वहाँ पे एक बाग में दफना दिया गया। ठीक है, तो किसको दफनाया गया था? पहले तो आगरा में, फिर बाद में अफगान की जो एक विधवा है वो उसको ले गई, उसको शरीर को, शव को, और काबुल ले गई और फिर बाद में वहाँ पे दफना दिया गया। तो आपको काबुल से बिल्कुल याद आ रहा होगा किसके बारे में कहा जा रहा है यहाँ पे, औरंगजेब, अकबर, बाबर, जहांगीर। काबुल से कौन आया था? टाइम सब, इसका राइट आंसर हो जाएगा option C Babur. Okay, question number thirty nine, किस मुगल शासक को उपवनों या उद्यानों में अत्यंत अभिरुचि के कारण उपवनों का राजकुमार, उपवनों का राजकुमार या मालियों का मुकुट भी कहा जाता था? उसको किसको कहा जाता था? जो कि क्या थे मित्रों, उद्यानों के प्रति उनकी रुचि थी। औरंगजेब, अकबर, बाबर या जहांगीर, जिनको उपवनों का राजकुमार या मालियों का मुकुट भी कहा जाता था। जल्दी से आंसर कमेंट करें क्वेश्चन नंबर उनचालीस का राइट आंसर। ठीक है, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी बाबर। ठीक है, बाबर। क्वेश्चन नंबर चालीस, कौन सा पहला मुगल शासक था जिसने कुषाण साम्राज्य के पतन के बाद भारतीय साम्राज्य में काबुल व कंधार को शामिल किया? औरंगजेब, अकबर, बाबर, जहांगीर। टाइम सब, इसका राइट आंसर हो जाएगा option C right answer Babur. Question number इकतालीस, किस युद्ध को जीतने के बाद शेरशाह ने दिल्ली में अफगान सत्ता की स्थापना की? तो यह जो लड़ा गया था, मैंने बताया था किसको हराया था इन्होंने, शेरशाह सूरी ने, तो वो भी देखा था। इसके अलावा इन्होंने कौन सा युद्ध लड़ा था, तो जल्दी से कमेंट कर दीजिए। बिलग्राम का युद्ध, कालिंजर का युद्ध, चौसा का युद्ध, इनमें से कोई नहीं। दिल्ली के बारे में पूछा, दिल्ली की स्थापना किस युद्ध के बाद में की गई थी? चलिए इसका राइट आंसर हो जाएगा बिलग्राम का युद्ध। बिलग्राम का युद्ध, बिलग्राम का युद्ध जीतने के बाद में अफगान सत्ता की स्थापना की थी दिल्ली में। ठीक है, ठीक है, सही है। ठीक है, दिल्ली शेरशाह सूरी ने दिल्ली में अफगान सत्ता की स्थापना की। क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू, निम्नलिखित में से, निम्नलिखित भारतीय शासकों में से अकबर के समकालीन कौन था या कौन थी? रानी दुर्गावती, अहिल्याबाई, मार्तंड वर्मा और सवाई जयसिंह। तो अकबर के समकालीन कौन था या कौन थी इनमें से? ये पूछा गया क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट है।
चलिए समय समाप्त, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, रानी दुर्गावती, रानी दुर्गावती। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तियालीस, शाहजहां ने निम्नलिखित में से किस शहर में मोती मस्जिद का निर्माण कराया? तो मोती मस्जिद कहाँ पे है? इसके अलावा किसके द्वारा कराया गया था इस मोती मस्जिद का निर्माण? शाहजहां के द्वारा। कहाँ पे? दिल्ली, जयपुर, आगरा या अमरकोट? अमरकोट पाकिस्तान में आता है। तो जल्दी से कमेंट करें सही आंसर क्या है। मोती मस्जिद कहाँ पे है? चलिए समय समाप्त। क्वेश्चन नंबर 43 का राइट आंसर ऑप्शन सी आगरा में है, आगरा। क्वेश्चन नंबर चौवालीस, किस मुगल बादशाह ने जजिया नामक कर पुनः लगाया था? ठीक है, ये जो कर था मित्रों ये दोबारा से लगा दिया गया था, किसके द्वारा? अकबर, जहांगीर, औरंगजेब और शाहजहां। इनमें से सही आंसर क्या है? जो कि एक कट्टर मुस्लिम था इनमें से, इन्होंने हिंदुओं के मंदिर भी तुड़वाए थे। ठीक है, बिल्कुल हिंदुओं का, हिंदुओं का ये विरोध करता था बिल्कुल ही। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option C Aurangzeb, Aurangzeb. Question number 45, अकबर के शासनकाल में अमल गुजार नामक अधिकारी का कार्य था। तो अमल गुजार अधिकारी का क्या कार्य था? कानून और व्यवस्था संभालना, भूमि राजस्व का मूल्यांकन और संग्रह करना, राजघरा-, राजघराने का प्रभारी होना, शाही खजाने की देखभाल करना। तो सही आंसर क्या है इसमें से? अकबर के शासनकाल में अमल गुजार का क्या कार्य था? समय समाप्त। क्वेश्चन नंबर 45 का right answer option B right answer है। ठीक है, भूमि राजस्व का मूल्यांकन और संग्रहण करना। ठीक है, तो ये काम था इसका अमल गुजार अधिकारी का। क्वेश्चन नंबर 46, शिवाजी ने मुगलों की किस संधि के द्वारा किलों को स्थानांतरित किया? कौन सी संधि की गई थी? चित्तौड़गढ़, चित्तौड़, पुणे, पुरंदर या तोरण? कब हुई थी ये भी कमेंट कर दीजिए अगर आता है तो। कब हुई थी ये संधि, पुरंदर की संधि? सॉरी मैंने बता भी दिया आंसर, चलो खैर कोई बात नहीं है। ठीक है, कब हुई थी अब ये आप कमेंट करें। मैंने इसका राइट आंसर आपको बता दिया, Purandar, option C right answer है। ये कमेंट करें कि ये पुरंदर की संधि कब हुई थी, किस किस के मध्य हुई थी, आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है। C right answer. Question number 47, निम्न में से कौन सा मुगल बादशाह पहले तो अंग्रेजों का कैदी रहा, बाद में जीवन पर्यंत मराठों का पेंशन भोगी रहा? तो ये कौन था जो कि पहले तो अंग्रेजों का कैदी था, फिर बाद में जीवन भर मराठों का पेंशन भोगी रहा? शाह आलम द्वितीय, बहादुर शाह द्वितीय, आलमगीर द्वितीय, अकबर शाह द्वितीय। कौन था ये? कौन सा मुगल शासक था?
चलिए समय समाप्त, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए शाह आलम द्वितीय। क्वेश्चन नंबर अड़तालीस, दक्षिण भारत में निम्नलिखित में से किसके शासनकाल में मुगल साम्राज्य तमिल राज्य क्षेत्र तक फैल गया? ठीक है, तो ये पहले ये नॉर्थ इंडिया तक था, लेकिन बाद में धीरे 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 क्या हुआ, वो साउथ इंडिया में भी चला गया, दक्षिण भारत में भी तमिल तक चला गया, तमिल राज्य तक फैला। तो किसके शासनकाल में फैला था इनका ये साम्राज्य? अकबर, औरंगजेब, जहांगीर और शाहजहाँ। बिल्कुल आप सब जानते हैं कट्टर मुस्लिम था। तो इसमें से कौन सा सही आंसर कमेंट करें। सही आंसर क्या, ऑप्शन ए, बी, सी या डी। ठीक है, बिल्कुल इसका राइट आंसर आपका सही है, इसका राइट आंसर ऑप्शन बी औरंगजेब। ये हमारा इस वीडियो का सेकंड लास्ट क्वेश्चन है। मुगल सत्ता की पुनर्स्थापना हुमायूं ने कब की? 1526 में, 1555 छप्पन में, 1565 में या सोलह सौ अट्ठावन में? मुगल सत्ता की पुनर्स्थापना हुमायूं ने कब की थी? समय समाप्त, इसका राइट आंसर ऑप्शन बी पंद्रह सौ पचपन छप्पन में की थी इन्होंने वापस से इनकी मुगल सत्ता की स्थापना। ये हमारा आज का अंतिम क्वेश्चन है इस वीडियो का। मुगल सत्ता की पुनर्स्थापना किस युद्ध में हुमायूं को मिली विजय के फलस्वरूप स्वरूप? मुगल सत्ता की पुनर्स्थापना किस युद्ध में हम हुमायूं को मिली विजय के फलस्वरूप थी? ठीक है, तो आप यहाँ पे थोड़ा सा ये हो गया कोई, तो इसको यहाँ पे बता दीजिए सही आंसर क्या है इसमें। पानीपत का प्रथम युद्ध, दोहरा या दोहरा का युद्ध, मंदसौर का युद्ध या सरहिंद का युद्ध। तो पुनर्स्थापना की थी, ठीक है, किसके द्वारा? हुमायूं के द्वारा मुगल सत्ता की। तो यह की गई थी, लेकिन कौन से युद्ध जीतने के फलस्वरूप की गई थी वो आपको बताना। तो इस युद्ध का नाम बताइए, सही आंसर क्या है। चलिए टाइम से इसका राइट आंसर हो जाएगा option D right answer, Sirhind का युद्ध। ठीक है, कौन सा युद्ध? सरहिंद का युद्ध। तो अपन ने इस वीडियो में डिस्कस किए हैं टॉप फिफ्टी क्वेश्चन। कितने? पचास क्वेश्चन अपन ने डिस्कस किए हैं। तो आपने पचास में से कितने क्वेश्चन किए हैं तो आप अपनी तैयारी को अच्छे से जान सकते हैं। इसके अलावा फर्स्ट पार्ट था जो कि मुगल काल से संबंधित था। ठीक है, अभी इसका पार्ट सेकंड भी आएगा जिसमें भी अपन पचास क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। तो मुगल सम, मुगल काल से संबंधित कोई भी क्वेश्चन आपका छूटेगा नहीं। ठीक है, जो भी एक्सेप्टेड क्वेश्चन है वो सारे अपन इस वीडियो के अंतर्गत डिस्कस करेंगे। एक और पार्ट आएगा पार्ट सेकंड, उसमें भी अपन पचास क्वेश्चन डिस्कस करेंगे मुगल काल से संबंधित। ठीक है, अगर आपको इसकी पीडीएफ चाहिए इन क्वेश्चंस की तो पीडीएफ आपको मिल जाएगी। आप टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिएगा, वहाँ पे इसकी पीडीएफ आपको मिल जाएगी। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो आप लाइक कर सकते हैं, अगर अच्छा नहीं लगा तो आप डिसलाइक भी कर सकते हैं। और आपकी कोई भी सुझाव है तो आप कमेंट बॉक्स में निसंकोच आप कमेंट कर सकते हैं। इसके अलावा वीडियो अच्छा लगा है तो आप चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा पास में बेल आइकन है, उसको भी ऑल नोटिफिकेशन पे क्लिक कर ले ताकि आने वाले सभी इंपॉर्टेंट वीडियोस का आपको नोटिफिकेशन तुरंत प्राप्त हो सके। इसके अलावा आपको यहाँ पे जो दे रखा है, ठीक है, इन पे क्लिक करके आप देख सकते हैं मित्रों, क्या देख सकते हैं यहाँ पे क्लिक करके अकबर के नवरत्न को याद करने की Trick- यहाँ पे दी गई है। तो इस पर क्लिक करें और देखें अकबर के नवरत्न कौन कौन से, आप ज़िंदगी भर नहीं भूलोगे, एक बार ज़रूर देखें। इसके अलावा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी लिंक दे रखी है, वहाँ पे भी आप देख सकते हैं। तो अपन मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।